सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का poshan tracker app की एक नई वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि poshan tracker app में लाभार्थियों का आभा अकाउंट क्रिएट किया जा रहा है, जिसमें कि सेविकाओं को अभी थोड़ी सी परेशानी आ रही है, वो आभा अकाउंट क्रिएट नहीं कर पा रही हैं। आभा अकाउंट क्या है, जैसे कि आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट लाभार्थियों का बनाया जा रहा है। तो poshan tracker app में किस प्रकार से आप लोग आभा अकाउंट लाभार्थियों का बना सकते हैं, आपको मैं इस वीडियो में live proof Abha account create करके दिखाने वाला हूं। तो आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है। जैसे कि बिना आधार ओटीपी के आप लोग आभा अकाउंट दो मिनट में क्रिएट कर सकते हैं, उसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देख लेना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को अन्य आंगनबाड़ी बहनों तक शेयर कीजिएगा, ताकि वो भी अपने poshan tracker app में जो भी लाभार्थी हैं उनका आभा अकाउंट क्रिएट कर सकें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि यहाँ से हम बैक हो जाते हैं। बैक होने के बाद यहाँ पे बेनिफिशरी वाले पे आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आभा अकाउंट किनका किनका बनेगा वो आप लोग समझ लीजिए। यहाँ पे जो धात्री महिला और गर्भवती महिला है, जिनका आधार वेरीफाइड हुआ रहेगा, उनका ही आप लोग आभा अकाउंट क्रिएट कर पाएंगे। इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे आप लोगों को दो बातें समझ लेनी है। पहला, आप लोग जिस भी लाभार्थी का आभा अकाउंट बना रहे हैं उस लाभार्थी का आधार वेरीफाइड होना चाहिए और उसका मोबाइल नंबर भी वेरीफाइड होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे किसी एक लाभार्थी के ऊपर, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे देख रहे हैं क्रिएट रिट्राइव आभा, इस पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आप लोगों को एक पेज देखने को मिल जाएगा जहाँ पे लिखा है please verify mobile number before proceeding, यानी कि आप लोग आभा क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लेना है। मोबाइल नंबर वेरीफाई कैसे करना है, आप लोग यहाँ पे वेरीफाई वाले पे क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपके सामने एक और पेज आ जाएगा जहाँ पे मोबाइल नंबर दिखाया जाएगा। जो मोबाइल नंबर आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त डाला है वो मोबाइल नंबर यहाँ पे शो हो जाएगा। आपको करना क्या है, आपको यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट करेंगे तो इस लाभार्थी के मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा। ठीक है, ओटीपी यहाँ पे आप लोगों को चार अंकों का भेजा जाएगा। यहाँ पे आपको ओटीपी दर्ज कर लेना है और यहाँ पे सत्यापित कर लेना है, यानी कि आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। ठीक है, वेरीफाई हो जाने के बाद तो चलिए अब हम जिनका मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लिए हैं उनका यहाँ पे आभा अकाउंट क्रिएट करके आपको लाइव प्रूफ दिखा रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे हम थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे।
थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्रिएट रिट्राइव आभा पे क्लिक करेंगे। तो देख सकते हैं कि जिनका भी मोबाइल नंबर वेरीफाई हुआ रहेगा तो यहाँ पे जो ऑप्शन वेरीफाई नाउ का आ रहा है वो ऑप्शन यहाँ से हट जाएगा, यानी कि आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे क्रिएट रिट्राइव आभा वाले पे क्लिक कर देना है, जो फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आधार डेमोग्राफी ऑथेंटिकेशन का जो ऑप्शन पहला नंबर आ रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका जो पेज है वो खुल के आ जाएगा। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि इस लाभार्थी का आधार नंबर यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है, नाम यहाँ पे शो कर रहा है, डेट ऑफ बर्थ शो कर रहा है और यहाँ पे मेल फीमेल शो कर रहा है। अब आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे जो एक बॉक्स दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है, इस पर चेक मार्क लगा देना है। इस प्रकार से आपको कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो वेरीफाई का ऑप्शन दिखा रहा है तो सिंपली आपको इस वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ये देख सकते हैं मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पे आभा अकाउंट क्रिएट करके दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे आभा अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे आभा नंबर यानी कि आभा आईडी जो है वो जनरेट होके आ चुका है। ये टोटल चौदह अंकों का जो आभा अकाउंट है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे डॉन वाले पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोफाइल में चल के दिखाते हैं कि इनका आभा आईडी जनरेट हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे हम इसके प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं जो प्रोफाइल में आभा आईडी है वो क्रिएट हो चुका है। तो इस प्रकार से आप लोग सिंपली बिना आधार ओटीपी के आसानी से दो मिनट में किसी भी लाभार्थी का जो आभा अकाउंट है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को अन्य आंगनबाड़ी बहनों तक शेयर कर दीजिएगा। तो आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।